सदीक के महानायक अमिता बच्चन को भारतिय अंतराश्ट्रिय फिल्म महुत्सव यानि आए एप फाई में परसनालिटी ओफ दायर अवार्ड से समानित किया जाएगा इससे पहले फिल्म महुत्सव के निदेशक सुनीत टंडन ने कहा यह खुशी की बात है कि अमिता बच्चन पुरसकार ग्रहन करने के लिए राजी हो गाए है जो उन्हें भारतिय और अंतराष्ट्रिय सिनिमा में उलेखनियर योगदान देने के सम्बान में प्रदान किया जा रहा है बता दें कि अमिता बच्चन पिछले पांच दशक से भी ज्यादा समय से फिल्म इंडिस्ट्री में सक्रिये हैं वह चार बार सरुष्रिष्ट अभिनेता का राश्ट्री पूरसकार और पंदरह बार फिल्म थेयर अवार्ड जीत चुके हैं फिलहाल अमिताब फिल्म ठग्स ओफ हिंदोस्तान और एक्स ओदो नौट आउट में काम कर रहे हैं वैसे इस बार यह फिल्म महोटसव पहले से ही सुर्खियों में आ गया है मंगलवार को निर्देशक सुजोय घोष्ट ने आए एपफाई के इंडियन पैनूर मार्ड डिविजन से इस्तिफा दे दिया उन्होंने अंतिम सुची में से दो फिल्मों यूड और सेकसी दुर्गा को हटाई जाने के विवाद के बाद इस्तिफा दिया है गवर तलब है कि 13 सदस्य जूरी की सिफारिशों को नावनजूर करते हुए सुचना और प्रसारण मंत्राली ने मल्यालम फिल्मेस दुर्गा और मराठी फिल्म न्यूड को हटा दिया था यह महोट सब 20 नवंबर से 28 नवंबर तक गोवा में आयोजित होगा